नमस्कार साथियों, तो आज है थर्ड नवंबर 2024, कल फोर्थ नवंबर मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा बाजार में कोई बहुत बड़ा डाउनफॉल नहीं हुआ, निफ्टी फिफ्टी अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है चौबीस हजार के ऊपर, और विशेष रूप से लास्ट ट्रेडिंग डे पे यानी मुहूर्त ट्रेडिंग सेशन पे हमने देखा निफ्टी फिफ्टी की क्लोजिंग हुआ चौबीस हजार तीन सौ के जस्ट ऊपर, चौबीस हजार तीन सौ चार पॉइंट पे, थोड़ा सा गेनिंग के साथ। तो दोस्तों नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, बहुत सारे इवेंट है, एक एक करके आपके साथ जानकारी शेयर करूंगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, लास्ट कुछ ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा बाजार में जैसे डाउनफॉल हुआ था या लास्ट ट्रेडिंग वीक पे मार्केट स्टेबल था, क्या ऐसे ही मार्केट रहेगा या यहाँ से बाउंस करेगा, ऊपर की तरफ पहुंचेगा चौबीस हज़ार पाँच सौ को क्रॉस करके पच्चीस हज़ार की तरफ? जो भी आपको लगता है प्लीज़ बताइए एक एक करके कमेंट करके। तो दोस्तों अब बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स एंड कुछ इंपॉर्टेंट LATEST UPDATE जो कि बाजार को ट्रिगर कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स जो कि मार्केट को ट्रिगर करेगा ही हंड्रेड परसेंट, वह है यूएस में चुनाव, जो कि लगातार दो हफ्तों से चुनाव की प्रोसेस यानी वोटिंग प्रोसेस चल रहा था, जिसका आउटकम यानी रिजल्ट आउट होगा कब? मंगलवार को। आज हो गया रविवार, कल सोमवार छोड़ के मंगलवार पांच तारीख दोस्तों चुनाव की रिजल्ट आउट होगा और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। किसकी सरकार बनेगा? क्या डेमो, डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकार बनेगा या रिपब्लिकन पार्टी का सरकार बनेगा? डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करता है आपकी कमला हैरिस जी, मतलब जो प्रेजेंट सरकार चला रहा है आपकी जो बाइडेन की सरकार, या डोनाल्ड ट्रंप की सरकार बनेगा। अब आप देखिए, मुझे अगर पूछेंगे ना कि कौन सी पार्टी की सरकार बनने से अ, इंडियन फर्म को या इंडियन कंपनीज को फ़ायदा मिलेगा, तो देखिए यहाँ पे पसंद तो मुझे दोनों ही नहीं है, बट हाँ अगर हम पॉलिसीज़ के ऊपर बेस करके बात करें ना, डोनाल्ड ट्रंप की सरकार अगर बना बहुत सारे सेक्टर को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, विशेष रूप से IT sector हो गया, मेटल सेक्टर हो गया, टेक्सटाइल सेक्टर हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विस सेक्टर हो गया, बहुत सारे सेक्टर को यहाँ पे फायदा मिलेगा अगर डोनाल्ड ट्रंप की सरकार वापसी हुआ यूएस में। क्लियर हो चुका है। तो ये दिन तो देखिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, ना केवल भारतीय निवेशक, पूरे दुनिया की निवेशक दोस्तों नजर रखेगा। फिफ्थ नवंबर रात को बेसिकली, अ, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग उसका आउटकम निकलेगा। खैर इसको छोड़ के मतलब फिफ्थ नवंबर इतना इंपॉर्टेंट डे वो खत्म होगा कि नहीं होगा, सेवेंथ ऑफ नवंबर दोस्तों एफओएमसी मीटिंग के आउटकम आप समझ रहे हो ना, मतलब back to back, back to back धमाकेदार इवेंट, बैक टू बैक। एक फिफ्थ नवंबर हो गया आपका चुनाव की रिजल्ट, चलो ठीक है, सिक्स नवंबर को छोड़ के ये देखिए सेवन नवंबर को फिर से आउट होगा एफओएमसी मीटिंग की आउटकम। तो क्या लास्ट बार हमने देखा पचास बीपीएस के आसपास रेट कट कर दिया था, ये देखिए पचास बीपीएस के आसपास रेट कट कर दिया, क्या इस बार भी पच्चीस बीपीएस के आसपास रेट कट करेगा? Because ये बात भी सही है कि यूएस की जो सीपीआई इन्फ्लेशन रेट ना लास्ट कुछ महीनों पे काफ़ी अच्छा हुआ, मतलब काफ़ी हद तक ड्रॉप हुआ। उसके साथ साथ इस बार देखिए जो यूएस की जीडीपी ग्रोथ रेट हमने देखा, डेटा भी काफ़ी ठीक ठाक हुआ, तीन परसेंट के आसपास क्वार्टर टू में था। क्वार्टर थ्री की फर्स्ट प्रेडिक्शन डेटा भी हमने देखा था 2.8 परसेंट, जो कि एस्टिमेट जो था उससे थोड़ा डाउन हुआ, बट स्टिल एक ठीक ठाक मैनेजेबल था, ठीक है। तो क्या एफएमसी मीटिंग के थ्रू इस बार पॉयल साहब ने फिर से रेट कट करेगा या होल्ड करेगा दिसंबर पे जब एफएमसी मीटिंग है, नेक्स्ट एफएमसी मीटिंग इस साल खत्म होने से पहले क्या उसमें करेगा, तो आपको सब कुछ मालूम पड़ जाएगा। तो ये हफ्ता ना सीरियसली बोल रहा हूँ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अच्छा, उसके बाद ये तो खैर हो गया आपका एफएमसी, मतलब आपकी यूएस की इंटरेस्ट रेट। अब सेवन नवंबर को ना एक और बड़े bank BOE, bank of England, मतलब यूके की जो बैंक है ना बैंक ऑफ इंग्लैंड, वहां का जो सेंट्रल बैंक है, उसका भी इंटरेस्ट रेट मतलब पॉलिसी मीटिंग का आउटकम निकलेगा आपकी सेम सेवन नवंबर के दिन। तो आप समझ रहे हो कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग पे सीरियसली बोल रहा हूँ, मतलब कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो और भी बहुत सारे इवेंट है, मैं आपको थोड़ा पढ़ के सुनाता हूँ धीरे धीरे करके, आप समझ जाइए। अपार्ट फ्रॉम दिस की event there will also be focus several major US, बहुत सारे डेटा आउट होगा, जैसे कि आपका इन्फ्लेशन, अक्टूबर को इन्फ्लेशन रेट, आप समझ रहे हो ना, अक्टूबर की इन्फ्लेशन रेट आउट होगा, पीपीआई डेटा आउट होगा, ठीक है। उसके साथ देखिए जो पीएमआई फ्लैश नंबर आउट होगा अक्टूबर का, यूरोपियन जोन पे, यूएस में, चाइना पे, जापान पे, यूके में, तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट ग्लोबल इकोनॉमिकल डेटा भी आउट होगा, जो कि भारतीय बाजार को डेफिनेटली ट्रिगर करेगा। अब उसके साथ साथ देखिए ज़्यादातर कंपनी की रिजल्ट तो हमने देखा अक्टूबर महीने पे आउट हो चुका है, सितंबर क्वार्टर की रिजल्ट, बट अभी भी बहुत सारे ढेरों सारे कंपनी की देखिए रिजल्ट आउट होना बाकी है, जिनमें बहुत सारे निफ्टी फिफ्टी कंपनी, बहुत सारे नॉन निफ्टी फिफ्टी कंपनी भी है। फटाफट आप देख लीजिए नाम, जैसे कि देखिए यहाँ पे शुरू हो रहा है आपका SBI, State Bank of India, Tata Motors हो गया, डॉक्टर रेड्डीज लैब हो गया, टाइटन हो गया, पावर ग्रिड हो गया, टाटा स्टील हो गया, महिंद्रा एंड महिंद्रा मतलब ऑटो सेक्टर की जो कंपनी। उसके बाद देखिए अपोलो हॉस्पिटल हो गया, ट्रेंट लिमिटेड जो कि कुछ दिन पहले निफ्टी फिफ्टी में शामिल हुआ, एशियन पेंट्स हो गया, डिवीज लैबोरेटरीज हो गया। ये सारे दोस्तों जो निफ्टी फिफ्टी की पार्ट है इसका रिजल्ट आउट होगा। इसको छोड़ के ढेरों सारे जो नॉन निफ्टी फिफ्टी कंपनी है उसका भी नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे रिजल्ट आउट होगा। जैसे कि कुछ बड़े कंपनी का नाम है, गेल हो गया, ल्यूपिन हो गया, एबीबी हो गया, ऑयल इंडिया से लेके एलआईसी हो गया, पीबी फिनटेक, अमर राजा बैटरी से लेके आईआरसीटीसी हो गया, एनएचपीसी हो गया, आदित्य बिरला हो गया, मैनकाइंड फार्मा हो गया, ग्रैंड फार्मा हो गया, बर्जर पेंट से लेके बाटा इंडिया, बहुत सारे आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। इवन यहाँ पे कंप्लीट लिस्ट नहीं है, बहुत सारे कंपनी के दोस्तों रिजल्ट आउट होगा। और आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। जैसे कि मैं आपको हर रोज़ जितने भी कंपनी की इंपॉर्टेंट कंपनी के रिजल्ट आउट होता है एक वीडियो में पूरा जानकारी डिटेल में दे देता हूँ। ये सारे कंपनी के रिजल्ट जैसे आउट होगा ना, ऑनेस्टली से सब जानकारी आपको मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर, ओके। अच्छा, नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये तो हमने अभी तक देखा कि यूएस और जो ग्लोबल इकोनॉमिक डेटा, अब इंडिया का भी बहुत सारे इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, डोमेस्टिक इकोनॉमिक डेटा। जैसे कि ये देखिए HSBC manufacturing service PMI data out होगा। कब आउट होगा?
Fourth November and six November, clear हो चुका है। उसके बाद देखिए जो इस बार हमने देखा था, देखिए पीएमआई डेटा जो ना थोड़ा सा इंक्रीज हुआ था, थोड़ा सा। इसके पहले हमने सितंबर में देखा था 56.5, बट इस बार अक्टूबर पे हमने देखा था ऑलमोस्ट 57.4 के आसपास हुआ था, जो कि अपने आप पे बहुत अच्छी नंबर है। बीच में थोड़ा ड्रॉप हुआ था, फिर से इंक्रीज हो गया। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट डेटा देखिए, फॉरेक्स रिजर्व की डेटा जो कि लगातार चार हफ्तों से ड्रॉप हो रहा है। अच्छा, उसके साथ साथ जो सबसे बड़ा हेडेक एक्चुअली भारतीय निवेशक के लिए है वह एफ I S का लगातार आउटफ्लो, मतलब लगातार सेल ऑफ करना और दूसरे देश में परचेज करना। जैसे कि आप लोगों ने नोटिस तो किया होगा, चाइना की मार्केट लगातार बढ़ता जा रहा है, पाकिस्तान की इंडेक्स जो है लगातार बढ़ता जा रहा है, जबकि भारतीय इंडेक्स में लगातार गिरावट चल रहा है। और सीरियसली मैं कह रहा हूँ, मतलब इससे ज़्यादा सेल ऑफ इसके पहले I think कि कुछ डिकेट पहले हुआ था। आप समझ रहे हो ना, एफ I S ने सिर्फ अक्टूबर के महीने पे एक लाख चौदह हज़ार करोड़ अनबिलीवेबल दोस्तों सेल किया। डी I S ने काउंटर करते हुए बाई भी किया, बट वो उतना मैटर नहीं करते। डी I S ने बाई किया एक लाख सात हज़ार करोड़ के आसपास, और सिर्फ लास्ट ट्रेडिंग वीक पे सिर्फ एक हफ्तों के अंदर साढ़े चौदह हज़ार करोड़, चौदह हज़ार चार सौ सोलह करोड़ की सेल ऑफ किया। डी I S ने इस बार काफ़ी कम बाई किया, नौ हज़ार सात सौ सतासी करोड़, क्योंकि देखिए सामने इतने सारे इवेंट्स है, तो I think कि डी I S उसके ऊपर बेस करके जो भी इन्वेस्ट करेगा, ठीक है। अच्छा, बहुत सारे आईपीओ जो है बाजार में लिस्ट होगा, बहुत सारे आईपीओ बाजार में ओपन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, जिनमें से कुछ पॉपुलर आईपीओ जैसे कि स्विगी का आईपीओ, बड़े आईपीओ लेके आए ग्यारह हज़ार करोड़ के ऊपर, तो ये आईपीओ भी बाजार में लॉन्च होगा। एनीवे दोस्तों, ये कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स है, फटाफट मैं आपको थोड़ा सा रिमाइंड करा देता हूँ। जैसे कि बहुत सारे आईपीओ बाजार में लिस्ट होगा, ओपन होगा, एफ I S की लगातार सेल ऑफ चल रहा है, और ये बात एकदम सही है जो कि मैं आपको इसके पहले कहा था ना, एफ I S का जब तक ना प्रॉपरली बाइंग आपको देखने को मिले भारतीय बाजार में, मार्केट दोस्तों रफली आप मान लीजिए ऐसा ही रहेगा, या तो थोड़ा सा साइडवेज मूवमेंट या तो थोड़ा सा करेक्शन। हाँ, अगर एक आध दिन ऊपर चल भी गया ना, वो सस्टेन नहीं करेगा, ठीक है। तो प्रॉपर ढंग से देखिए एफ का बाइंग होना चाहिए। अच्छा, बहुत सारे यहाँ पे डोमेस्टिक इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, बहुत सारे ढेरों सारे कंपनी की रिजल्ट आउट होगा, जो कि अपडेट मैं आपको इसी चैनल को दे दूंगा। उसको छोड़ के बहुत सारे ग्लोबल इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, जैसे बैंक ऑफ इंग्लैंड की पॉलिसी मीटिंग का आउटकम, इवन उसको छोड़ के और भी बहुत सारे इकोनॉमिकल डेटा। एफएमसी मीटिंग इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट है जो, जो कि आउट होगा आपके सेवन नवंबर को। इसका भी अपडेट मैं आपको इसी चैनल को दे दूंगा, जैसे कि आपको मैं दे देता हूँ अक्सर। अच्छा, उससे भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यूएस की चुनाव, इसके ऊपर एक्चुअली सारे निवेशक की नज़र रहेगा, मतलब दुनिया भर की, ठीक है। इसके ऊपर तो बहुत कुछ आपको डिपेंड करेगा, और ख़ास करके मैं कहूँगा IT sector, IT sector बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर हो, हो सकता है आपके नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे। एनीवे, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट दोस्तों की फैक्टर्स। अब बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और मुझे फॉलो करके रखना Instagram पे, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, because Instagram पे मैं आपको स्टेटस के थ्रू इंस्टेंट अपडेट दे देता हूँ जल्द से जल्द, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे डॉ जोन्स जो कि लास्ट डे ठीक ठाक क्लोजिंग दिया था, डॉ जोन्स के अंदर क्लोजिंग हुआ था 0.69% पॉजिटिव में। अच्छा, नैस्डैक में क्लोजिंग हुआ था 0.80% पॉजिटिव में, बट इसको आप पकड़ मत लेना क्योंकि यूएस मार्केट में कुछ भी हो सकता है। एक दिन में 2% की तेज़ी भी हो सकता है, दूसरे दिन पे 4% की गिरावट भी हो सकता है, ठीक है। जैसे कि भारतीय मार्केट में चुनाव के समय याद है ना, जिस दिन चुनाव की रिजल्ट आउट हुआ था 4 जून, वो दिन को हम कैसे भूल सकते हैं। मतलब एक दिन पे इतना डाउनफॉल, बाप रे बाप, मतलब पूरा पसीना छूट गया था, सीरियसली बोल रहा हूँ। अच्छा, इसके ऊपर देखिए बेस करके ना Brent crude and crude oil बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट करेगा और कमोडिटी मार्केट में भी थोड़ा प्रेशर बन सकता है। अब देखना ये होगा किसकी सरकार बनेगा। जो बात मैं आपको कुछ टाइम पहले कह रहा था ना कि देखिए भारतीय निवेशक के अकॉर्डिंग ना अगर डोनाल्ड ट्रंप की सरकार बना वो बहुत अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा दिखाना चाहता हूँ, मैं कुछ टाइम पहले ही देख रहा था कि यहाँ पे कुछ मेंशन किया था। ये देखिए, ये देखिए इंडियन अमेरिकन चाहते हैं कि किसकी सरकार बने, तो मैं भी यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप को ही सब लोग कह रहा था, मतलब जो इंडियन निवेशक, ठीक है। तो इसके ऊपर अपडेट मैं आपको दे दूंगा। अच्छा, उसके बाद देखिए इसराइल और ईरान के भीतर फिर से थोड़ा सा गर्मा गर्मी बढ़ चुका है और वहाँ पे देखिए फिर से थोड़ा सा टेंशन बढ़ा है। तो इसराइली जो टॉप इंडेक्स टी ए थर्टी फाइव है ना, वो देखिए वहाँ पे तो आज ओपन हो जाता है, संडे से ओपन होता है मार्केट। तो थर्ड नवंबर अभी आप देख सकते हो वहाँ पे लोकल टाइम एक बज के सत्ताईस मिनट, टी ए थर्टी फाइव जो कि इसराइल की टॉप इंडेक्स थोड़ा सा वीक चल रहा है। अच्छा, इसको छोड़ के रिसेशन के ऊपर कुछ शॉकिंग अपडेट आया। क्या यूएस नेक्स्ट छः महीने के अंदर मंदी यानी रिसेशन में पहुंच जाएगा? ऐसा दोस्तों एक सर्वे किया गया था और वेरी वेरी शॉकिंग रिजल्ट आया। ऑलमोस्ट यहाँ पे 61%, 61% लोगों को लगता है कि यूएस दोस्तों नेक्स्ट छः महीने के अंदर रिसेशन पे पहुंच जाएगा। और मैं कहूँगा ये बहुत ही बुरी बात है। क्यों बुरी बात है? क्योंकि देखिए यूएस एक ऐसा इकोनॉमी है ना, उसके हाथ में डॉलर है और डॉलर दोस्तों आज 80% देश जो है इंटरनेशनल व्यापार डॉलर से ही होता है। तो अगर डॉलर में कुछ छेड़छाड़ हुआ, उसका वैल्यूएशन गिरा, इम्पैक्ट आपको पूरे दुनिया भर में, चाहे आप रशिया की इन्वेस्टर्स हो, चाइना की इन्वेस्टर्स हो, कोई भी हो, कोई भी हो, डज नॉट मैटर, इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था जो कि आपके साथ मैं शेयर किया, और कोई डाउट्स है कमेंट करके पूछिए। अच्छा, एक और बात तो मैं बोलना ही भूल गया, कल बाजार ओपन होगा ना मंडे, तो उसके पहले आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा इस चैनल के ऊपर, लगभग वही दस चालीस के भीतर मोस्ट प्रॉब्लली मिल जाएगा आपको, देखना मत भूलेगा, जिसमें हम मार्केट प्रेडिक्शन के साथ साथ आज पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट को भी कवर करेंगे। फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।